Five raise to power six और गौर से देखिएगा तो ये क्या हो जाएगा? कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी one. So this is our required answer. इसका जो आंसर होगा क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा। ठीक है, तो I hope आपको ये चीज समझ में आ गया होगा कि दोनों को सोल्व करने में क्या बनना है, वन बनना है। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना था। ऑब्वियस है कि पुराना क्वेश्चन है और जेई का क्वेश्चन है, तो ऑब्वियस है कि क्वेश्चन तो थोड़ा शानदार होगा ही। ठीक है, जहाँ हमें दिमाग का यूज करना है, लॉजिकल तो होगा ही। ठीक है ना, तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option one is means option A is right. ठीक है ना, इसका ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि जो कि, जैसे कि प्रॉपर्टी नंबर फाइव जो था उससे रिलेटेड है। ठीक है ना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट जहां मैंने हाईलाइट किया हुआ था। नेक्स्ट is हमारा find the ratio of the sixth term, find the ratio of, find the ratio of sixth term, sixth term from the beginning, from, from the beginning and end is end in the expansion and in the expansion of 2 raised to the power 1 by 3 plus 1 upon 3 raised to the power 1 by 3 whole raised to the power 6. ठीक है ना, 16 not 6. Okay, so see this here, what is the procedure of this question? See this, what is the approach? आप समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे गिवन ये है, सॉरी फाइंड ये हमें करना है कि रेशियो फाइंड करना है। Find the ratio of the sixth term from the beginning and end, from the beginning and end of the expansion of this. इस एक्सपेंशन का हमें फाइंड करना है रेशियो, सिक्स्थ टर्म रेशियो जो from the beginning and end is क्या होगा। तो हम लोग जानते हैं कि फॉर्मूला था x by y raise to the power first term divide by second term raise to the whole raise to the power क्या हो जाएगा, एन माइनस टू आर होगा। ठीक है, यही फॉर्मूला तो होता है। तो अगर आप इसको प्रोसेस से कीजिएगा, जो नॉर्मल अप्रोच होता है तो वहाँ time taking, time, time taken है, ठीक है ना, उसमें टाइम लगेगा। लेकिन अगर हम लोग direct shortcut means formula apply करेंगे तो हमारा काम तुरंत हो जाएगा। देखिए फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला यहाँ पे हमारा था ये वाला सिक्स, मीन्स ये वाला, ये वाला x by x by y means first term divide by second term raise to the power n minus two r. ठीक है ना, तो ये हमारा फॉर्मूला था। अब देखिए सबसे पहले तो हम लोग कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बटोरते हैं, कलेक्ट करते हैं, जो कि यहाँ पे लिखा गया है। Here here n equals क्या है? सिक्सटीन एन का वैल्यू क्या है? सिक्सटीन गिवन है यहाँ पे। उसके बाद से हमें क्या फाइंड करना है? कौन सा? सिक्स्थ टर्म ठीक है ना? सिक्स्थ टर्म सिक्स्थ टर्म इसको लिखेंगे क्या? टी आर प्लस वन यानी फाइव प्लस वन और टर्म जब सिक्स दिया है, इसका मतलब आर का जो वैल्यू होगा क्या हो जाएगा? फाइव हो जाएगा। ये तो तय है, क्योंकि हम ऑलरेडी बता चुके हैं कि R value of R is always one less than the term अगर टर्म हंड्रेड है तो आर का वैल्यू नाइनटी नाइन हो जाएगा। अगर टर्म नाइनटी नाइन है तो जो जो आर का वैल्यू हो जाएगा नाइनटी एट हो जाएगा। टर्म अगर थर्टी है तो आर का वैल्यू ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। Means R is always one less than the term ठीक है तो टर्म सिक्स पूछा है, इसका मतलब आर का वैल्यू फाइव हो गया। ये तो कंफर्म हो गया। नाउ अब हमें क्या करना, फार्मूला अप्लाई करना, सिंपल सी बात है। बात ऐसी है, घर जैसी है, x by y raised to n minus two r. So x means first term, तो क्या है, two raised to the power one by three whole raised to the power. Second term क्या है, one upon one by root three, one upon one by sorry one one upon क्या है, three raised to the power one by three. ये हमारा फॉर्मूला है, x by y means first term ये हो गया, सेकेंड टर्म ये वाला हो गया, रेस्ट टू एन, एन कितना है, sixteen minus two into R क्या है, फाइव है। अब आप जब सॉल्व कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर में चला जाएगा ये डिनोमिनेटर वाला, क्योंकि यहाँ पे रेसिप्रोकल है, तो two into one raise to the power three, sorry two into one by three, sorry two raise to power one by three into three raise to the power one by three, ये आपको मिल जाएगा। होल रेस्ट टू द पावर कितना, सिक्सटीन माइनस टेन क्या हो जाएगा, यहाँ से सिक्स हो जाएगा। अगर आप गौर कर पा रहे हैं तो पावर सेम है, यानी बेस को क्या करेंगे हम लोग, मल्टीप्लाई कर देंगे। ये पावर सेम है तो हम लोग बेस को मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे बेस को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको यहाँ मिल जाएगा three into two six raise to the power one by three, six raise to the power one by three and whole raise to power क्या है, सिक्स है। यानी आप गौर कीजिएगा तो ये जो हम लोग जानते हैं कि क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, ये पावर पावर को मल्टीप्लाई करता है six raise to the power one by three into six यानी टू, ये आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स, ठीक है। So our required answer is thirty six. So this is your final answer of this question, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज यहाँ तक तो समझ में आ रहा होगा। और आपको लग रहा है सर आपने तो इंपॉर्टेंट लिखा था, कोई क्वेश्चन इससे रिलेटेड तो कराया नहीं, तो देख लीजिए क्वेश्चन जो है बहुत सारे क्वेश्चन जेईई मेन में इस फार्मूला डायरेक्ट फार्मूला बेस पे आया है, ठीक है ना। जैसे कि मैं एक क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कराने वाला हूँ जो कि जेईई मेन 2019 का है, ठीक है ना। चलिए जेईई मेन 2019 का क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। क्वेश्चन ये है, the ratio of the fifth term from the beginning, the ratio of fifth term from the beginning, from the from the beginning to the fifth term from the end, to the fifth term from the end, from end in the binomial expansion, in the binomial expansion of 2 raised to the power 1 by 3 plus 1 upon 2 into 3 raised to the power 1 by 3 whole raised to the power क्या है 10 ईच, ठीक है ना। ये क्वेश्चन है हमारा और यहाँ पे फोर ऑप्शंस भी गिवन है जो कि मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। ऑप्शन ए जो है ये है one is to two into six raise to the power one by three. Option B क्या गिवन है देखिएगा, one into four into one is to four sixteen raise to the power one by three. Option C जो गिवन है four into thirty six raise to the power one by three is to one, ठीक है ना। And option D is given here two into thirty six raise to the power one by three is to one. ये हमारे पास फोर ऑप्शंस गिवन है। एक्चुअली ये क्वेश्चन कब पूछा गया है, ये क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन जो है JEE main, JEE, JEE main 2019 का क्वेश्चन है, 2019 क्वेश्चन है, ठीक है ना, यानी दो साल पहले का क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, हमारे पास एक ही हथियार है, एक ही फॉर्मूला है, हम उसी फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे, अपना दिमाग इस्तेमाल करेंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। हेयर क्या क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, यहाँ पे गिवन है, एन का वैल्यू देखिए ये वाला एन है, एन का वैल्यू क्या है टेन है, एन जो है टेन गिवन है। सबसे पहला चीज तो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना है, एन का वैल्यू टेन आ गया। क्या बोला है यहाँ पे, फिफ्थ टर्म बोला है, फिफ्थ टर्म यानी टर्म जो है मीन्स, uh, फिफ्थ बोला है, इसका मतलब आर का वैल्यू कितना होगा, फोर हो जाएगा। समझ में आया बात, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी because T five is given, means if term is 5, it means r will be 4. If term is 100, it means r will be 1 less than the 100, means 99. जो टर्म गिवन है उससे एक कम होगा r का वैल्यू, ठीक है ना। ठीक है, ये चीज आपको यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम लोग जानते हैं फॉर्मूला, तो हम लोग फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे डायरेक्ट। Now formula क्या होता है, x by y raise to the power n minus two r, n minus two r. X क्या यहाँ पे two raise to the power one by three है, होल डिवाइड बाई यहाँ पर जाएगा one upon two into three raise to the power one by three and whole raise to the power of this n कितना है ten minus two into r यानी फोर।
ठीक है, इसको आप अगर सोल्व कीजिएगा तो यहाँ से आ जाएगा two into one raise to the power sorry two into one by three into two into three raise to the power one by three whole raise to the power कितना हो जाएगा? टेन माइनस एट ये स्क्वायर हो जाएगा। टू हो जाएगा क्योंकि टेन माइनस एट क्या हो जाएगा? पावर में टू हो जाएगा। ठीक है? अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, इस जो ये जो टू है ना, फालतू की ये पड़ा हुआ है, इसको मैं बाहर ले लेता हूँ। तो जैसे इसको बाहर लूँगा तो देखिएगा क्या मिल जाएगा यहाँ से। टू का स्क्वायर आएगा क्योंकि पावर जो है होल पावर टू है ना भाई। अब देखो ना यहाँ पे क्या स्क्वायर है ये होल पावर टू है तो जब ये टू आएगा तो अकेले थोड़ी ना आएगा, पावर को भी तो लेके आएगा भाई, चल तुम भी साथ मेरे, मैं अकेले नहीं जाऊँगा तो टू का पावर चला गया। बचेगा क्या? अब बच जाएगा यहाँ पे two raise to the power one by three into three raise to the power one by three. Raise to the power कितना हो जाएगा? टू। जो फालतू की चीज़ें था उसको मैं बाहर निकाल दिया, टू का पावर निकल गया, टू वाला जो अंदर था जो टू उसको निकाल दिया बाहर। अब अगर आप गौर कीजिएगा तो ये तो हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा। अगर इसको आप जब सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा? पावर सेम है तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा six raise to the power one by three, six raise to power one by three whole square. ठीक है ना? अगर आप ध्यान से देखिएगा तो क्या हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं क्या? ये हम लोग जानते हैं प्रॉपर्टी लॉ ऑफ़ इंडिसेस में पढ़ना रहता है। A raise to the power m whole raise to the power n है, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं a raise to the power n whole raise to the power m, both are same thing. ये आपको ध्यान में रखना है भाई कि ये जो दोनों होता है क्या होते हैं भाई साहब, दोनों सेम होते हैं। लॉ ऑफ़ इंडिसेस पढ़ना है क्योंकि ये जो पावर होता है ना यहाँ पे एम और एन, ये मल्टीप्लाई ही होता है, तो m into n, n into m तो दोनों तो सेम ही हुआ, इसलिए दोनों सेम होता है। तो क्या मैं यहाँ पे इस पावर को इंटरचेंज कर दूँ? क्यों सर? क्योंकि मजा आएगा ना। फोर, तो ये देखिए six power one by three whole square है, तो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे six square raise to the power one by three. ठीक है, अगर आप ध्यान से देखिएगा तो ये फोर है, ये थर्टी सिक्स हो जाएगा, thirty six raise to the power one by three. और यहाँ पे कुछ भी गिवन नहीं है, इसका मतलब रेशियो में क्या होगा, डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्योंकि अगर मानते हैं अगर टू है ऐसा, जैसे थ्री बाई टू आया तो हम लोग क्या लिखते हैं इसको थ्री इज टू, लेकिन अगर मानते हैं ऐसा आया थ्री आया सिर्फ, तो क्या लिखेंगे थ्री बाई वन, यानी three is to one. And if nothing is in denominator it means one is there. Okay, so we can say that four into 36 raised to the power 1 by 3 is to 1. So this is our required answer of this question. Okay, जो कि जेईई मेन 2019 में पूछा गया था। ठीक है, तो आई होप आपको ये चीज समझ में आ गया होगा कि हम लोग क्वेश्चंस को कैसे डील करते हैं। तो आई होप आपको ये चीज समझ में आ गया। तो option C is right here, option जो इसका सी है वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चंस को हमें डील करना होता है। अब हम लोग आगे की तरफ मूव करते हैं, ठीक है, जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।